पीम नरेंद्र मोदी ने आने वाले त्योहारों और ठंड की मौसम और थ्विवस्ता की स्तेथी को ध्यान में रखते हुए करोना के खिलाफ बचाफ के सारे उपायों का पालन करते हुए देश को कैसे आगे बढ़ाया जाए इस बारे में एक नई मुहीम जिसे जन आन्दोलन का नाम दिया गया है उसकी शुरुबात कर दी है प्रधान मति ने ट्विट के जरीए सभिहान की शुरुबात की पीम ने लोगों से खास अपील करते हुए ट्विट किया और लिखा आईए करोना से लड़ने के लिए एक जुठ हो हमेशा याद रखे मास्क जरूर बहने हाथ साफ रखे शोशल डिस्टेंसिंग का पालन करे दो गस की दूरी रखे हमेशा से पीम की खास करे कि मुहीं में देश दुनिया के लोगों के साथ साथ आक्टिंग इंडस्टी के कलाकार भी खुल का सपोर्ट करते दिखे हैं चाहे बॉलीवूर हो या फिर भोचपुरी सभी स्टास पीम को वक्त वक्त पर सपोर्ट करते आए हैं और अब भी जब पीम इस खास आंदोलन का नारा छेड़ चुके हैं तो इस मुन का साथ दे ने बोचपुरी इंडस्टी से खूत पड़ी हैं आक्टरस पून अंदुवे आक्टरस ने हास वीडियो बनाकर अपने शोशल मीडिया पर पोस्ट की वीडियो में आक्टरस ने क्या कहा? आगे हम आपको जरूर दिखाएंगे पहले आपको दिखाते हैं इसका कैप्शिन जोनों इस वीडियो को पोस्ट करते वे दिया हैश्टाग युनाइट टुफाइट करोना क्योंकि ये लड़ाई शुरू होती है हमसे चलिए अब आपको दिखाते हैं पूनमदूबे का ये वेडियो खुद को अपने परिवार को और अपने समाज को सुरक्षित रखना है तो तीन बातों को हमीशा धियान दे वेर यो मास्क प्रॉपरली, वाश यूर हैंड प्रॉपरली and सोशल डिस्टेंसिंग अपने परिवार के लिए अपने समाज के लिए मैं अपने पियम मोदी जी के साथ हूँ और उमिद करती हूँ आप भी उनका साथ देंगे ताकि कोरोना हम सबसे दूर चला जाए जै हिन जै भारत थैंक यू बदाते कि केंद्र मंती प्रकार जावेड कर में मताबिक सब्भ्यान को सालवजनिक स्थानों पर करोना से बचने के उपायों के बारे में जागुकता बढ़ाने के मकसद से शुरू किया गया है करोना काल में डरने की नहीं सावधानी की अवशकता है ये संदेश जन जन तक पहुचाने के लिए जन चेतना की मुहीम चलाएगी जन चेतना की मुहीम के लिए लोगों से कॉन्टैक करके सबी थिकानों पर बैनर पोस्टर लगेंगे और साथ ही बड़े और नावी स्टार्स से भी मुहीम में जुड़कर लोगों से अपील करने के लिए कहा जाएगा खैर भोजपुरी वर्ड से तो पूनम नेक नेक शुरुवात कर दी है अब देखना ये होगा कि इसी कड़ी में आगे किन किन स्टार्स के नाव इसी इंडस्टी से जुड़ते हैं फिराल आपको क्या लगता है इस पर देजगा अपना जवाब नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में